पूंहें से अच्छा संबंद बनाएं आपने कई बार देखा हुगा कि आप किसी शॉप पर गए हैं तो दुकानदार एक किनारे बैठा रहता है या उसके करमचारी आपको घूर घूर के देख रहे होते हैं या नजर अंदास कर रहे होते हैं ऐसे में आपकी प्रतिक्रिया होती है कि इनको सामान बेचना भी है या चलो यहां लगता तो नहीं कि कोई रूची ले रहा ह सामान बेचने में कहीं और चले जाते हैं आप ऐसा बोल कर या सोच कर किसी और शौप पर चले जाते हैं बस इसी तरह आपके ग्राहक भी आपसे दूर हो जाते हैं ऐसे में आपको इस बात का खास खयाल रखना है कि जब भी ग्राहक दुकान पर आए तो आपको ग्राहक के स सामान कम मार्जन में भी बेचें कई बार जब आप ग्राकों को जानना शुरू कर देते हैं तो उनके साथ आपके संबंद मदूर हो जाते हैं ऐसे में आपको इस बात का खयाल रखना है कि कभी कुछ सामानों को कम मार्जन में बेचतें जिससे आपसे संबंद मदूर बने रह नए ग्राहकों को आकर्शित करने के लिए अपनी दुकान पर ओफर रखें। आसपास के दुकानदारों का सम्मान करें और उनके साथ अच्छा विवहार करें। जब भी आप कहीं दुकान खुलते हैं तो आपके आसपास आपके प्रतियोगी भी होते हैं। ऐसे में स्वभाविक है कि आप अपने प्रतियोगी के साथ दुर विवहार करने लगें। लेकिन यदि आप सफ़र होना चाहते हैं और चाहते हैं कि आपका बिजनस मारकेट में अलग पहचान बनाए, तो आपको ग्राहकों के साथ अपने प्रतियोगिन का भी सम्मान करना होगा, उसके साथ आधर से विवहार करना होगा, ग्राहकों का स्वागत मुस्कुरा करें, जब भी ग्राहक दुकान पर आए, आपको हर्शर वुलास के साथ दुकान के अंदर उन् अधी में बोलता है कि कई बार लगता है जैसे वह उच्छुप नहीं है अपना प्रोडक्ट बीचने में और आप बस खाली हाथ निकल जाते हैं या फिर दोबारा जाने से कतराते हैं तो आपको अपने बिजनस में इस बात का खास खयार रखना है कि ग्राहक को आपकी दुका उसके बारे में जानकारी देने लगें जिसमें ओफर हो वो बताने लगें ऐसे में यदि ग्राहक आपको आपका ओफर वाला प्रोड़क्ट समझ में आ गया तो वह उसे भी खरीच सकता है ओकी क्रेडिट बिजनस ओके है